कर सेकेंड कोर्टर का GDP ग्रोथ रेट आया, GDP की ग्रोथ 6.3, 6.3% पे हुई है, पहली तिमाही में ये ग्रोथ रेट 13.5 प्रतिशत की थी, खुब डोल ताशे बजाए गए थे, खुब पीठोकी गई थी, सीना ठोका गया था, अब बिलकुल सुईपटक सन्नाटा हो गया, तो नौकरिया कम बन रही है, नौकरिया नश्ट हो रही है, और वो बेरोजगारी में कम आय में गुर्बत में दिख रहा है, तो पहली बाद तो ये हो गई, अब बजाए समस्या का समाधान ढूनने के, समस्या का निवारण करने के, सरकार के बद्दिमाग प्रवक्ता, ट्रोल जार्मी, ना समझ नेता, और कुछ चरण चुम्बा के खर्रा लेके दोडने लगे, उस खर्रे में क्या लिखा है, उस खर्रे में बताने की कोशिश की गई है, कि इंडिया की जो ग्रोफ रेट थी, वो यूएस से, चाइना से, यूके से, फ्रांस से, साओधी एरेविया औ पाकिस्तान से जादा है, तो सबसे पहले तो मुझे बहुत बड़ी आपती है, कि साड़े आठ साल सत्ता में रहने के बाद, आपने हमको पाकिस्तान के समकक्ष खड़े कर दिया, पाकिस्तान को हम बहुत पीछे छोड़ा है, पाकिस्तान के आगे हमने कई कुनाचे बर लि चाइना की GDP का साइज है 19 trillion dollar और इंडिया की GDP का साइज है 3 trillion dollar 3 trillion dollar, 19 trillion dollar और 22 trillion dollar अब अगर हम बहुत जादा भी grow करेंगे तो उतना add नहीं कर पाएंगे जो US और चाइना जैसी economies अपने GDP में add कर लेगी पहले तो यह समझ लीजे दूसरी उससे भी important बात आपके लिए समझनी जरूरी है US में प्रती व्यक्ति की आए पर capita income करीब 70,000 dollar है चाइना में 20,000 dollar है UK में 50,000 dollar है France में 52,000 dollar है Saudi Arabia में करीब 48,000 dollar है Indonesia में भी करीब 13,000 dollar है भारत का पर capita income करीब करीब 7,220 dollar है हमसे 10 गुना US है हमसे करीब 7 गुना UK है हमसे करीब 7 गुना Saudi Arabia है और हमसे almost double तो Indonesia भी है तो पर capita आए पर व्यक्ति की आए से भी अगर आप compare करिए तो अभी हम बहुत पीछे है तो जब comparison करना है तो like to like economies पे करना चाहिए असलियत तो ये है कि भारत के GDP का बंटाधार और सत्यानाश तो आपने करोना का एक केस आने से पहले कर दिया था याद है ना GDP की 8.2% ग्रोथ दर को कैसे आपने आधा कर दिया था 4.1% पर अपना नासमझ और तुगलकी फर्मान डिमोनेटाइजेशन लगाके और आज भी वही हो रहा है आज पिछले 3 साल में इंडिया की एवरेज GDP ग्रोथ रेट पिछले 3 साल में 1.8% है दो प्रतिशत से कम एवरेज ग्रोथ रेट पिछले 3 साल में उसके बारे में क्या कहिएगा, उसके बारे में कोई जवाब है, और वो आकड़ा बाकी देशों के बारे में जरूर लगा कर देखिएगा, आपकी कृपा रही, तो हम 40 साल में पहले रिसेशन में चले गए थे, साहे साथ प्रतिशत एकॉनमी हमारी संकोचत हो गई थी, एक साल में जो बाकी इस किसी देश की नहीं होई, तो जब एकॉनमी की समझ ना हो, तो अननेसेसरी डिबेट में उलजना नहीं चाहिए, और भक्तगर जाके परचेजिंग पावर पैरिटी, पर कैपिटा इंकम, पेश हो नहीं राय और उपभोग भी चर्मरा गया है